घर का जब हम कॉलम, बीम, दीवार सब बना लेते हैं, उसके बाद जब इतना काम हो जाता है तो हम ये टेंशन लेना छोड़ देते हैं, चलो अब plaster है, plaster में तो कुछ ध्यान नहीं देना है, वो मिस्त्री या ठेकेदार आराम से कर लेगा। लेकिन यहाँ जब plaster का काम हो जाता है तो plaster के काम होने के बाद आप कुछ दिनों बाद, एक महीना बाद या पंद्रह दिन बाद जब जैसे जैसे दीवार सूखेगी तो आप देखिएगा कि नए दीवार में ही आपके plaster में crack आने लगा है। यहाँ जैसे आप देख रहे हैं ये बिल्कुल नया घर बना है, अभी एक महीना हुआ इस दीवार को बने हुए, और आप देखिए कि इस दीवार में अभी से आपको crack यहाँ पे दिखाई दे रहा है, एकदम पतली सी crack आपको दिख रही है, जो कि जहाँ बीम और दीवार का ज्वाइंट है वहाँ पे भी ये पूरा आप दीवार पे देखिए पूरा लंबा crack है, और यहाँ नीचे से भी आपको ये crack अब plaster में दिख रहा है। इस पर पुट्टी कर ली गई है, लेकिन पुट्टी के ऊपर भी ये crack अब आने लगा है, यानी कि हम plaster मे क्रैक है ही, अब अगर हम उसको छुपाने के लिए यहाँ पे पुट्टी या पेंट कर लेते हैं तो फिर भी वो छुप नहीं पाती है। यहाँ पुट्टी या पेंट जो है उसमें भी crack आ गया है, वो भी यहाँ पे साफ दिख रही है। और जैसे यहाँ मैं आपको दिखा देता हूँ, जो नए plaster पे यहाँ आप देख सकते हैं कि ये जहाँ पे ये पिलर और दीवार का ज्वाइंट है वहाँ पे आप देख रहे हैं कि वर्टिकल यानी सीधा वो दीवार अलग हो गया है, plaster में क्रैक आ गया है, plaster भी वहाँ से छोड़ चुका है। कई बार होता क्या है कि हम plaster लगा देते हैं, बोलते हैं इससे पकड़ बना लेगा पिलर का, यानी कि आरसीसी कंक्रीट का, बीम का दीवार से या कॉलम का दीवार से, लेकिन वो आप देख रहे हैं कि सीधा वहाँ पे crack आपको दिखने को मिल रहा है और बीच में दीवार में भी वहाँ पे आपको हॉरिजॉन्टली crack दिखाई दे रहा है, जो कि plaster पे पूरा चढ़ा हुआ है।
तो इस
वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि plaster में आपका crack आता है तो कितना बड़ा crack, कितना मोटा crack आएगा जो आपके लिए सीरियस हो सकता है, जो आपको मतलब उसको रिपेयर कराना बहुत ज़रूरी है, या कितना अगर crack आता है तो वो आपके लिए कोई डेंजर वाली बात नहीं है, आराम से वो आपका काम चल जाएगा अगर आप उसको छोड़ भी देंगे तो। और साथ में ये crack आखिर आता क्यों है, क्यों आपके बाद में रिपेयर करना पड़ता है, दीवारें ख़राब हो जाती है, पैसे का वेस्टेज होता है, और उसको कैसे सही किया जाए, सब कुछ डिटेल में बताऊंगा, वीडियो एंड तक देखिए। जैसा यहाँ आप देख रहे हैं कि ये बहुत ही छोटा crack है, यानी कि तीन एम एम से चार एम एम से कम है अगर पतला है crack, तो फिर वो आपको सीरियस वाली कोई बात नहीं है। इतना ये crack श्रिंकेज crack से आ सकता है, टेम्परेचर वेरिएशन होता है, यानी कि कभी ज़्यादा मॉइस्चर आ गया दीवार में या ज़्यादा गर्मी बढ़ गई तो भी थोड़ा सा मसाले की वजह से crack आ सकता है। फिर कई बार क्या होता है कि श्रिंकेज crack जो होता है, जैसे कि दीवार जो हमारी है वो पूरी तर नहीं होगी plaster करने से पहले, तो क्या होता है कि सीमेंट के पानी को सोखता है, ऑब्जर्व कर लेता है ईंट, तो वहाँ टेम्परेचर वेरिएशन और के वजह से श्रिंकेज crack आ सकता है। वहाँ जो मॉइस्चर होता है वो दीवार क्या होता है कि ईंट जो होता है वो ऑब्जर्व कर लेता है, तो ये सब वजह हो सकती है। तो वहीं ये छोटे crack से उसको ज़्यादा दिक्कत नहीं है, आप क्या करें थोड़ा सा साइड साइड का वो जगह को थोड़ा सा छील कर और फिर से उसको रिपेयर कर देंगे, फिर उस पर पुट्टी वगैरह कर देंगे तो वो सही हो जाएगी। कुछ दीवार में बहुत बड़े crack भी होते हैं पाँच एम एम से ज़्यादा, तो वो हमें सीरियस लेने वाली बात है। लेकिन दोस्तों ये crack आते कैसे हैं पहले वो जान लेते हैं, फिर आपको बताऊँगा कि बड़े crack को कैसे रिपेयर करना है। देखिए crack में जैसे आपको बताया टेम्परेचर वेरिएशन ज़्यादा गर्मी वगैरह है तो उस वजह से हल्के फुल्के crack आ जाती है, तो वो उतना टेंशन वाली बात नहीं है। लेकिन बड़ा जो crack आ रहा है, जैसे कि श्रिंकेज crack हो गया। श्रिंकेज crack क्या होता है, वो उस केस में आता है जैसे मान लीजिए आप इस दीवार पे plaster कर रहे हैं, plaster करने से पहले आप उस दीवार को अच्छे से क्यूरिंग नहीं, तराई नहीं करते हैं। उसमें क्या होता है कि ईंट सूखी हुई रहती है, तो जब आप उस पर plaster ka masala बनाते हैं, जब उस दीवार पर आप अपना मसाला डालिएगा तो वो क्या करता है कि plaster के मसाले का जो पानी होता है, सीमेंट का पानी, उसको वो सोख लेता है, चूस लेता है। तो क्या होता है कि plaster हमारा बिल्कुल ड्राई हो जाता है। तो उस केस में वो क्या होती है, धीरे धीरे उसमें crack आने लगता है। और दूसरी बात ये होती है कि एक तो हम plaster कर देते हैं, फिर उसको plaster के ऊपर से तराई अच्छे से नहीं करते हैं, पानी नहीं मारते हैं ज़्यादा, एक से दो दिन मारते हैं, छोड़ देते हैं, तो उस वजह से भी crack आ जाता है। दूसरा चीज़ ये होता है कि जो plaster में हम जो ये जैसे आप रिवर सैंड यहाँ पे देख रहे हैं, रिवर सैंड इस्तेमाल किए हैं, तो उसमें मिट्टी का कण हो या जैसे आप देख रहे हैं इसमें छोटे छोटे ये पत्थर के कण होते हैं, मिट्टी मिक्स होती है, तो वो नुकसान करता है। वो क्या करता है कि वहाँ पे मसाले को ख़राब कर देता है। तीसरी बात ये हो गई कि जो हम मसाला बनाते हैं तो उसमें क्या करते हैं कि हम सैंड ज़्यादा डाल देते हैं। जैसे कि बोला जाता है एक चार एक पाँच का आप मसाला बनाइए plaster के लिए, लेकिन बहुत लोग क्या करते हैं उसमें घोटाला करते हैं, वो सैंड ज़्यादा मिलाते हैं, सीमेंट कम मिलाते हैं, तो मोर्टार के वजह से भी क्या होता है कई बार crack आ जाता है। अब दोस्तों रही बात कि ये तो चलिए ऐसे crack हो गई दीवार में। अब क्या है कि कई बार जैसे कि देखा जाता है पिलर पे या बीम पे जहाँ पे हमारा आरसीसी कंक्रीट का स्ट्रक्चर होता है वहाँ और दी ईंट का दीवार जो हम लगाते हैं उसके बीच में सीधी crack आती है, जैसा आप यहाँ देख रहे हैं। तो उस सीधी crack को रिपेयर करने के लिए आपको क्या करना है, अगर अंदर का ज्वाइंट है जैसे घर के अंदर का, तो वहाँ पे आपको जो मुर्गा जाली मिलती है, मुर्गा जाली आप क्या करें दो इंच पिलर पे दो इंच दीवार पे चढ़ा के उसको अच्छे से स्क्रू से टाइट कर दें, फिर उस पर आप plaster कर दें, तो वो वहाँ पे जो plaster करेंगे तो वो crack वहाँ नहीं। वहीं बाहरी दीवार में आपको क्या करना है, मुर्गा जाली नहीं लगाना है। जो प्लास्टिक की फाइबर मेस आती है वो फाइबर मेस आपको पिलर पे और ईंट की दीवार पे चढ़ा के लगा के फिर उसके ऊपर से plaster मार देनी है। तो इस वजह इस तरीके से आप बाहर के crack को वहाँ पे आने से रोक सकते हैं। दूसरी बात यह है कि जब आप plaster कर लें तो plaster के लिए जो मसाला बनाएंगे आप एक रेशियो पाँच का मसाला बनाएं और plaster से पहले दीवार को आप कम से कम दो से तीन दिन पहले खूब उसकी तराई अच्छे से कर दीजिए। और जब plaster हो जाए तो plaster के बाद आपको कम से कम पाँच से छः दिन उसको अच्छे से तराई करनी है। इससे फ़ायदा ये होता है कि जो सीमेंट का टेम्परेचर होता है वो मेंटेन रहता है, तो उसकी plaster की स्ट्रेंथ मजबूती भी बढ़ते जाती है। तो ये चीज़ हो गई। वहीं जो बड़े crack है, जैसे आप यहाँ पे बड़े crack देख रहे हैं जो कि पाँच एम एम से ज़्यादा बड़े हैं, तो वो थोड़ी सी सीरियस वाली बात है, उसको आपको प्रॉपर रिपेयर करना है। रिपेयर कैसे करना है, डॉक्टर फिक्सिट का जैसे ये आप फोटो देख रहे हैं, एक पेस्ट आता है, ये आपको क्या करना है, उसके साइड साइड के सरफेस को जो हमारा ये जैसे crack है इसके साइड साइड के सरफेस को पूरा सफाई कर लेनी है। सफाई करके और फिर इसके अंदर भी और इसके बाहर साइड में भी एक कोट में आपको पूरा ये एक पेस्ट लगा देनी है। फिर उसके बाद दो चार घंटे छोड़ देनी है सूखने के लिए, फिर दोबारा से दूसरा कोट लगा देनी है। तो इस तरीके से आप उस crack को रिपेयर कर सकते हैं।